UP में तो बहुत अच्छी सरकार है। UP का उदाहरण तो पूरा देश के लोग मानता है। बुलडोजर बाबा उनका नाम ही है। जो क्राइम करेगा तो क्राइम जो क्रिमिनल है उसको मिठाई खिलाइएगा, गोली मारिए।
क्रिमिनल को मिठाई खिलाइएगा कि गोली मारिएगा, जो भी किया है बुलडोजर बाबा ने बिल्कुल सही किया है। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. ऐसा हम नहीं करें, ऐसे केंद्रीय मंत्री pashupati paras कह रहे हैं। आपको बताते चलें कि UP में पिछले दिनों Atiq Ahmed और उसके भाई अशरफ अहमद की एनकाउंटर कर दी जाती है, जिसमें दोनों की मौत हो जाती है, जिस पर bihar की सियासत भी गरमाई हुई नजर आ रही है। जहां एक ओर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से इसको लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा है कि हमें कोई हमदर्दी नहीं है इन जैसे बदमाशों से, लेकिन हाँ, कानून भी कोई चीज होती है, कानून के तहत जो प्रक्रिया की जाए वो ज्यादा बेहतर है। साथ ही bihar के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव से जब Atiq Ahmed और अशरफ अहमद को लेकर सवाल किया गया था तो उन्होंने भी ये बात कही थी कि बदमाश से कोई हमदर्दी किसी को नहीं होनी चाहिए, वो जो स-, काम किया है उसे श-, सजा मिलनी चाहिए, लेकिन हाँ, सजा किस तरीके से मिलनी चाहिए ये भी देखना जरूरी है। अगर आप लॉ एंड ऑर्डर्स को फॉलो नहीं करेंगे तो ये एक कहीं ना कहीं गलत मैसेज आएगा। हमें उसे कोई हमदर्दी नहीं है, लेकिन उसे सजा उसी के, अ, अनुरूप मिलनी चाहिए, यानी कि कानून के अनुरूप मिलनी चाहिए। वहीं जब केंद्रीय मंत्री pashupati paras से Atiq Ahmed को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने ये बात कही कि भाई साहब, जो बदमाश रहेगा, जो आतंकी रहेगा, उसको क्या आप मिठाई खिलाइएगा कि गोली ही खिलाइएगा। और रहा बात UP का मॉडल, तो UP का मॉडल सबसे बेस्ट मॉडल माना जाता है और बुलडोजर बाबा के तो हम भी फैन हैं, यानी कि बुलडोजर बाबा yogiadityanath। Pashupati Paras ने यह भी कहा कि yogiadityanath जो भी UP में कानून चला रहे हैं, जिस तरीके से वो योगी को चला रहे हैं, वो बिल्कुल सही कर रहे हैं। और Atiq Ahmed और उसके भाई अशरफ अहमद को अगर गोली लगी भी है तो कोई गलत नहीं लगी है, वो एक बदमाश है, वो एक कुख्यात अपराधी था जिसको सजा मिलनी थी और वो सजा उसे मिल गई है। क्या कुछ कहना है pashupati paras का, पहले हम आपको उनकी बातों को सुनवाते हैं।
UP में तो बहुत अच्छी सरकार है। UP का उदाहरण तो पूरा देश के लोग मानता है। बुलडोजर बाबा उनका नाम ही है। जो क्राइम करेगा तो क्राइम जो क्रिमिनल है उसको मिठाई खिलाइएगा, गोली मारिए। क्रिमिनल का एक अलग रास्ता होता है और प्रशासन चलाने के लिए साम दाम दंड विभेद सबका पालन करना पड़ता है। और अभी UP के मॉडल के लिए पूरे देश कहता है कि UP का मॉडल सबसे सही है। अब
तो आपने सुना क्या कुछ कहना है केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस का। आपको बताते चलें कि जहां एक तरफ UP में Atiq Ahmed और उसके भाई अशरफ अहमद को गोली लगती है, तो वहीं दूसरी ओर bihar की राजनीति भी गर्मा जाती है, जहां bihar के राजनेताओं से ये सवाल किया जाता है कि UP में Atiq Ahmed और उसके भाई अशरफ अहमद के साथ जो हादसा हुआ है, जिस तरीके से उसे मारा गया है, उस पर आपका क्या कहना है। तो bihar के कई बड़े नेता का कहना है कि उनके साथ जो हुआ है वो सही हुआ है और कुछ नेताओं का कहना है कि उनके साथ गलत हुआ है। उनका कहना है कि अगर अगर पुलिस के सुरक्षा में कोई बदमाश है, अपराधी है, अगर वो सुरक्षित नहीं है तो फिर आम जनता वहां पर कैसे खुद को सुरक्षित महसूस कर सकते हैं। जहां एक और कुछ नेताओं का कहना है कि UP में जनता नहीं बल्कि जंगल राज है, जहां मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को कहते हैं कि bihar में मुख्यमंत्री ने जब से महागठबंधन की सरकार बनाई है तब से bihar में जंगल राज है, लेकिन हमें तो ये देखने को मिल रहा है कि UP में ही दरअसल असली जंगल राज है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। और भी न्यूज और अपडेट के लिए देखते रहें News4Nation।